देखिए गर्मा गरम और ख़स्ता और नरम दूद की पूरी तैयार हो गई है आप इसे यात्रा में ले जा सकते हैं देखिए गर्मा गरम और ख़स्ता दूद की पूरी तैयार है तो चलिए अब बनाते हैं दूद की पूरी आत्रा पर जाने के लिए अगर आपको खाना ले जाना है पूरी ले जानी है तो आज में बताऊंगे कि आप दूद की पूरी ले जा सकते हैं तो यह मैंने आदा किलो आटा लिया है और इसमें नमक नहीं डाला है क्योंकि दूद की पूरी जो बनाते हैं उसमें नमक नहीं डालते हैं और यह मैंने दूद लिया है अब इस दूद म की खराब भी नहीं होगी और ये अच्छी खस्ता बनी रहेंगी पुड़ी अब थोड़ा-थोड़ा दूट डालके हम इसका डो बना रहा है यह हमारा डो तयार है और इसको सन्ने में केवल 500 ग्राम दूद लगा है और मैंने घी थोड़ा सा हाथ में लेके और इस आठे को मठार लेंगे यह देखिए हमारा आठा भोत अच्छे से तयार हुआ है और यह दूद की पुड़ी बनाना भोत आसान है और जो हम साधी पुड़ी बनाते हैं उससे भी ज्यादा अच्छी खस्ता बनती है यह और खान जाए कर जा है जब यह तेज गरम हो जाएगा तो अब हम पुड़ी को अन्यगर करेंगे अगर आटा थोड़ा पतला हो जाएगा थोड़ा नरम हो जाएगा तो पूरी आप अच्छे से बेलनी पाएंगे यह देख लिनको पूरी बेलना नियाना पधि वो इस तरह से देख के सीख सकते हैं पूरी बेलना जी अथ्या तेदगरम हो गया है अब हम इसमें पूरी निकाल रहे हैं आप जाये तो तेल में भी निकाल सकते हैं पर ये दूद及 पूरी जो है वो गी में जादा अच्छी लगती है ये देखिया हमारे पूरी कि अच्छा गरम होना चाहिए तो यह पूड़ी अच्छी उतरती है और इसकी रोटी भी अच्छी बनती है दूद वाले आटे की आप रोटी भी बना सकते हैं अमस्कार वंदेना जोशी चैनल पर आपका स्वागत है आद में बना रही हूं दूद की पूड़ी तो यह दूद पूड़ी तयार है इसे आप दही के साथ भी खा सकते हैं मैंने आज दही जमाया है तो दही के साथ सब लोग खाएंगे और आप आलू की सबजी के साथ भी खा सकते हैं अचार के साथ भी खा सकते हैं और यह पूड़ी जो है यातरा के उमें ले जाने के लिए बहुत अच् तो यदि आपको मेरा ये दूद वाली पुड़ी का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें